Hello guys, welcome to this wonderful market analysis video, जिसमें हम एनालाइज करेंगे कि आज मार्केट ने कैसा मोमेंटम किया, मार्केट आने वाले दिनों में कैसा मोमेंटम कर सकता है और आप ऐसा मल्टीपल टाइम फ्रेम पे कैसे ट्रेड कर सकते हैं। तो गाइस चलिए एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। तो गाइस ये निफ्टी है वीकली टाइम फ्रेम पे और गाइस आज बहुत ही बढ़िया दिन था बुल्स के लिए। मार्केट ने वीकली टाइम फ्रेम पे अपना हाईएस्ट पॉइंट पे क्लोज कर दिया है। आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक इंट्राडे के लिए हाई पे ऊपर गया था, बट वीकली क्लोजिंग की बात करूँ तो मार्केट ने इस लेवल के ऊपर कभी क्लोज नहीं किया मार्केट ने, बट आज एग्जैक्टली उस लेवल के ऊपर बहुत ही कंफर्टेबली क्लोज कर दिया। बहुत अच्छा मोमेंटम था। तो वीकली स्ट्रॉन्ग इसने एक बुलिश जो इस रेड कैंडल थी इसको एंगल्फ करके एक बुलिश एंगल्फिंग कैंडल बना दी है एंड ऑल टाइम हाई भी जस्ट हंड्रेड पॉइंट्स अवे ही है, तो हो सकता है हमें कल अपना ऑल टाइम हाई देखने मिल जाए नया। तो गाइस वीकली कैंडल बहुत स्ट्रॉन्ग है, आप जनरली इस मार्केट को लॉन्ग करिए, ज़्यादा इसको शॉर्ट करने की कोशिश ना करें क्योंकि कंटिन्यूएशन में कितना ऊपर जाएगा नो वन नोज। तो ये हो गया वीकली का गाइस, वीकली कैंडल ग्रीन है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो हम इसको लॉन्ग करना ही देखेंगे। अब अपन डेली टाइम फ्रेम पे देख लेते हैं इसको। तो गाइस ये मैंने पुरानी वीडियो में भी एक्सप्लेन करा है कि मार्केट कंटिन्यूस रैली में आ रहा था, इसको एक पुल बैक लेना चाहिए। मार्केट ने एक पुल बैक लिया, एक ट्वीजिंग बॉटम बनाया। मैंने इसको कल भी डिस्कशन किया था और प्रॉपर पूरे लॉजिक के साथ समझाया था कि ये रिवर्सल पैटर्न होता है शॉर्ट टर्म का, वही होता दिख रहा है। मार्केट ने एक बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडल बना के आज सारे अपने रेजिस्टेंस के ऊपर क्लोज कर दिया है। मतलब एटीन फोर हंड्रेड के ऊपर मार्केट पिछले टाइम से जा नहीं पा रहा था, आज इतनी स्ट्रॉन्ग कैंडल बना के इसने क्लोज कर दिया है कि this is a confirm breakout. तो अब अपन को करना क्या है कि अपन को छोटे टाइम फ्रेम पे स्विंग्स देखने हैं, या तो ये रिटेस्ट के लिए आए इस लेवल पे तो अपन को बाय करना है, या फिर जैसे ही ऊपर का स्विंग कोई कंसोलिडेशन करके ब्रेकआउट दे तो अपन को फिर उसको कंटिन्यूएशन में बाय करना है। तो ये दो सिनेरियो रहेंगे। सेलिंग के लिए मार्केट अभी नहीं है क्योंकि ऑल टाइम हाई के बहुत क्लोज है। अगर नया ऑल टाइम हाई बनाना चालू करेगा तो गाइस जैसे banknifty बनाते ही जा रहा है ऐसा निफ्टी भी बनाते ही चला जाएगा, इसलिए इसको शॉर्ट करना अभी सही नहीं रहेगा। तो ये डेली टाइम फ्रेम का कंसेप्ट हो गया गाइस। अब 15 मिनट टाइम फ्रेम पे आके समझते हैं कि आज मार्केट ने क्या किया और आप इसको कल कैसे ट्रेड कर सकते हैं। तो गाइस कल के एनालिसिस में भी मैंने बताया था ये एक इंपॉर्टेंट जोन है जिसके ऊपर मार्केट जा नहीं पा रहा है। एक बार रिवर्सल लेके ऊपर जाने की कोशिश करी, सेल आ गया बहुत स्ट्रॉन्ग, फिर स्लो एंड स्टेडी ऊपर गया, गैप अप खुला, इमीडिएट उसी लेवल से सेल आया। इंट्राडे में ऊपर जाने की कोशिश करी बट तीन बजे बहुत शार्प सेलिंग आई। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट जोन बन गया था जिसके ऊपर मार्केट जा नहीं पा रहा था। तो ऑब्वियसली बात थी कि अगर इसके ऊपर निकलेगा तो मैंने ये कल भी बताया था कि अगर ये लेवल को क्रॉस करके निकलता है, क्लोजिंग करता है, तो जितने भी लोग मंथली एक्सपायरी शॉर्ट करके बैठे हैं कॉल, वो बहुत बड़ी अपनी स्क्वायरिंग करने लगेंगे, क्योंकि बहुत सारे कॉल शॉर्ट करके रखे हैं तो बहुत हमें शॉर्ट कवरिंग देखने मिल सकती है। आज एग्जैक्टली वैसे ही हुआ, हालांकि वो मोमेंटम शॉर्ट कवरिंग वाला एकदम स्ट्रॉन्ग वाला बहुत एंड में आया डे में। मैं तो सुबह एक्सपेक्ट कर रहा था कि ये कंसोलिडेशन का यहाँ से ब्रेकआउट they they, but at the end हुआ, बट अच्छा मोमेंटम आया। तो आप देखोगे कि मार्केट ने एक रेड कैंडल बनाई, उसको इमीडिएटली इंगल्फ कर दिया ग्रीन कैंडल ने, तो ये इस लेवल का ब्रेकआउट हो गया। मार्केट स्लो एंड स्टेडी गया और फिर दोपहर को दो ढाई बजे के बाद इसने बहुत स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट दे दिया, सारे लेवल्स को इसने क्रॉस कर दिया है। एक हमारे लिए इंपॉर्टेंट स्विंग था जो कि था ये एटीन फोर ट्वेंटी या फोर फिफ्टी कह लो आप, उसके ऊपर बहुत कंफर्टेबली मार्केट ने क्लोज कर दिया है।
तो अभी बीच में इसके पास कुछ खास ऐसा है नहीं गाइस, तो आप इसको थोड़ा सा ट्रेड करना टफ रहेगा क्योंकि ऊपर सीधा ऑल टाइम हाई है एटीन सिक्स हंड्रेड। तो मार्केट अगर कल गैप अप खुलता है या सीधे फ्लैट खुल के एटीन सिक्स हंड्रेड जाता है तो आप इसको इमीडिएट बाय कर सकते हैं। और अगर गैप अप इसी लेवल पे खुल जाता है इन इन केस अगर ऐसा होता है तो मैं कहूँगा कि आप वेट कर लो, मार्केट हो सकता है वापस आए, इस लेवल को रिटेस्ट करे, क्योंकि ये स्विंग का बहुत इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट था। मार्केट ऊपर गया, नीचे आएगा, रिटेस्ट करेगा, फिर यहाँ से एक नेक्स्ट रैली स्टार्ट करेगा। तो मैं आपको बोलूँगा कि आप जनरली 18450 या 18400 के आसपास कोई कैंडल ढूंढें, वहाँ से लॉन्ग करें। अगर बड़ा गैप अप खुलता है तो थोड़ा इग्नोर कर दें, हो सकता है ये मोमेंटम जो भी लोग लेके गए होंगे ये इनको ओवरनाइट बहुत अच्छा प्रॉफिट मिले तो यहाँ पे थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आ जाए। और नीचे के मैं तो नहीं बोलूँगा गाइस शॉर्ट करो, क्योंकि मार्केट बहुत स्ट्रेंथ में है, तो अपन जनरली ट्रेंड के साथ ही राइड करेंगे, ज़बरदस्ती सेल करने की ज़रूरत नहीं है। तो गाइस ये हो गया निफ्टी। अब आ जाते हैं banknifty पे गाइस। तो गाइस banknifty का भी कंसेप्ट यही था जो हम बात कर रहे थे, कप एंड हैंडल पैटर्न का ब्रेकआउट ऑलरेडी चल रहा था, जो निफ्टी ने अभी कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट दिया, ये banknifty ऑलरेडी पहले ही कर चुका था। दो वीक का बहुत अच्छा कंसोलिडेशन करा और स्लो एंड स्टडी मार्केट ऊपर जा रहा था। आज एक बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडल इसने बनाई है। आज banknifty में भी बहुत अच्छा मोमेंटम देखने मिला लास्ट आवर में। तो ग्रीन के वीकली कैंडल तो बहुत स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल है और सेम कंसेप्ट यही कि गाइस जब तक कोई चीज़ ऑल टाइम हाई पे है वो ऑल टाइम हाई बनाती जाएगी, अपन नहीं कह सकते कि कब रुकेगी, इसलिए इसको ट्रेंड के साथ फॉलो करते जाएँ। तो अब इसको डेली टाइम फ्रेम पे देख लेते हैं गाइस। तो गाइस डेली टाइम फ्रेम पे भी इसका यही कंसेप्ट था कि ये पहले एक कंसोलिडेशन में जोन में चौपी रेंज में फंसा रहा, फिर एक ब्रेकआउट टाइप का दिया, उसी का फ्लैग पैटर्न बनाया और अब ये कंटिन्यूएशन में जा रहा है। तो जैसे जैसे कंटिन्यूएशन में ऊपर जाएगा इसको हम और ऊपर साथ ट्रेड करते जाएंगे और कैसे ट्रेड करेंगे वो अपन छोटे टाइम फ्रेम पे देख लेते हैं। तो गाइस ये फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे मार्केट ने कल भी एक बहुत अच्छा ब्रेकआउट दिया था, बट पता नहीं at the end of the day एक अजीब सी सेलिंग आई थी, कंसोलिडेशन करा, ब्रेकआउट दिया, पूरा ड्रेन कर दिया, काफ़ी स्ट्रॉन्ग सेलिंग थी। बट आज मार्केट गैप अप खुला, पहली एक ग्रीन कैंडल बनाई, अपना स्विंग का बहुत स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट दिया, एक पोलन फ्लैग टाइप का ही पैटर्न बनाया। तो मैं सोच रहा था कि यहाँ से एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट आ गया, बट दिन भर मार्केट साइडवेज रहा, 14,300 के लेवल को रिस्पेक्ट आसपास करता रहा, कंसोलिडेट करा और at the end of the day बहुत स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट दिया है। तो अब ये ब्रेकआउट क्योंकि कंफर्म है, क्योंकि इतनी स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग इसने दे दी है और ऊपर ऑल टाइम हाई है, तो हमें ऊपर के तो कोई रेजिस्टेंस अभी आइडिया नहीं है। तो हम क्या कर सकते हैं कि अगर मार्केट कल फ्लैट खुल के यही स्विंग क्रॉस करता है अपना हाई, तो हम इसको इमीडिएट बाय कर सकते हैं, एक नया ऑल टाइम हाई लगाएगा। या फिर एक बहुत बड़ा गैप अप खुल जाए तो हमें इस लेवल का वेट करना है कि 43,000 को आके ये रिटेस्ट करे। अगर ये रिटेस्ट करके यहाँ से ग्रीन कैंडल बना के ऊपर निकलता है तो फिर हम यहाँ पोजिशनल बेसिस पे अपनी एंट्री बना सकते हैं। काफ़ी अच्छा लेवल है ये, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, यहाँ से एक बहुत स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट हुआ है, तो बायर्स लोग इसको बहुत इजीली गिव अप करेंगे नहीं और ये अच्छा एक रिटेस्ट का लेवल ही बन सकता है, ब्रेकआउट रिटेस्ट तो फिर एक कंटिन्यूएशन। तो ये सिनेरियो और गैप डाउन मार्केट नहीं खोलना चाहिए क्योंकि वरना फिर वो ये सेम रेंज बन जाएंगी, मार्केट इसी रेंज के बीच में फंसा रह जाएगा और फिर आने वाले टाइम में कब ब्रेकआउट देगा फिर उसके हिसाब से हमें अलग ट्रेड प्लान करनी पड़ेगी। तो गाइज मैंने निफ्टी banknifty सारे लॉजिक आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं। अगर आपको डेली ऐसे fno और इंट्राडे के लेवल्स चाहिए और marketanalysis चाहिए तो फॉलो माय चैनल.